Hey what's up guys, welcome to the complete web development course, जहां पर हम HTML, CSS और Javascript कंसेप्ट्स को बिगनर से लेकर एडवांस लेवल तक पढ़ रहे हैं। ये हमारी Playlist है, इसको जाके Bookmark कर लीजिए और हमारी वीडियोस डेली आ रही हैं तो प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लीजिए। आज हम बात करने वाले हैं कि हम कैसे अपनी वेबसाइट को होस्ट करेंगे, फ्री में होस्ट करने वाले हैं। ये हमने अभी तक अपना रेज्यूमे बना लिया है, इसके अंदर मैं सिमेंटिक टैग्स का यूज़ किया था लास्ट वीडियो के अंदर। आज हम बात करने वाले हैं कि आप इसको कैसे डिप्लॉय कर सकते हो सो that आपको एक यूआरएल मिल जाएगा जिसकी हेल्प से आप लोग अपने रेज्यूमे को कहीं भी शेयर कर सकते हो। तो उसके लिए हम यूज़ करने वाले हैं github pages का। इसकी हेल्प से आप लोग अपनी वेबसाइट को फ्री में डिप्लॉय कर सकते हो। मल्टीपल और भी तरीके होते हैं डिप्लॉय करने के, आप लोग अलग अलग तरीके से अपनी वेबसाइट को डिप्लॉय कर सकते हो, लेकिन github pages वाला तरीका सबसे ईजी तरीका मैंने देखा है। इसके अलावा एक नेटलिफाई वेबसाइट होती है, उसके ऊपर भी आप कर सकते हो, लेकिन github pages आपको ज़्यादा अच्छा फ्री टीयर देता है। तो फ्री टीयर के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा डिप्लॉयमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा पेजेस को अगर डिप्लॉय करना है तो उसके लिए github pages बहुत कमाल का है, इसको हम यूज़ करने वाले हैं। और इसके अंदर हमें ज़्यादा कुछ करना नहीं होता। यहाँ पर लिखा भी हुआ है ना, host directly from GitHub repository, just edit push and your changes are live. तो ये इतना ही आसान है, सही में इतना आसान है। हमें करना क्या है इसके लिए, सबसे पहले हम अपना एक GitHub अकाउंट बनाना है। जैसे यहाँ पर मेरा एक GitHub अकाउंट बना हुआ है, यहाँ पर देख रहे हो। अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो जाके यहाँ पर साइन अप कर लेना है। साइन अप स्टेजेस बहुत ईजी हैं, बस आपको अपना ईमेल आईडी डालना है, देन आपको अपना नाम वगैरह डालना है, बेसिक इन्फॉर्मेशन डाल के आपका एक GitHub अकाउंट बन जाएगा। जब आपका एक अकाउंट बन जाएगा तो आपको कुछ ऐसा सा दिखेगा। मैं अपना यहाँ पे पहले साइन इन कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर साइन इन कर लिया है और मुझे यहाँ पर एक बटन दिख रहा है, ये देख रहे हो, ये टॉप राइट कॉर्नर में एक बटन दिख रहा है। इसके ऊपर अगर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मैं कर सकता हूँ न्यू रेपोजिटरी, ठीक है। तो इस पर हम क्लिक करते हैं और एक नई रेपो बनाते हैं। यहाँ पर आके आप अपने किसी भी टाइप के कोड को होस्ट कर सकते हो। मैंने git और GitHub के ऊपर एक वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, अगर आपको git और GitHub के बारे में जानकारी चाहिए तो उस वीडियो को जाकर देख सकते हो, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। लेकिन आज की इस वीडियो को करने के लिए, मतलब आज वेबसाइट को डिप्लॉय करने के लिए git और GitHub के बारे में बहुत ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है। एक्चुअली git को तो हम समझ भी नहीं रहे होंगे, हम सिर्फ GitHub GitHub की हेल्प से ही अपनी वेबसाइट को डिप्लॉय कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर अपना एक नाम डाल देते हैं रिपोजिटरी का। मैं यहाँ पर नाम डाल देता हूँ रेज्यूमे, इस तरीके से, और यहाँ पर कुछ डिस्क्रिप्शन डाल देते हैं कि माई रेज्यूमे फ्रॉम कंप्लीट, इसको हमें पब्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पर हमें ऐड अ रीडमी फाइल ये भी डाल देना है, ठीक है। तो ये सारे स्टेप आपको याद रखना है, public, add a readme and then इसके बाद क्रिएट रिपोजिटरी पे हमें क्लिक करना है। इससे क्या होगा, हमारी एक रिपोजिटरी बन जाएगी और इसके ऊपर हम अपना कोड डाल सकते हैं। तो कोड डालने के लिए हमें क्या करना है, हमें करना है ऐड फाइल, ठीक है। लेकिन आपको एक बात याद रखनी है, जो भी आपकी वेबसाइट होती है यहाँ पर GitHub के ऊपर, उनका जो एंट्री पॉइंट होता है वो होता है हमारा index dot H T M L. अभी हम अपने कोड में देखेंगे तो हमारा है resume dot H T M L, देख रहे हो यहाँ पर लिखा है resume dot H T M L. तो इसका हमें नाम चेंज करना है, इसका नाम हमें करना है index dot H T M L. Basically आप कितनी ही बड़ी वेबसाइट डाल सकते हो, जितने मर्जी पेजेस हो उस वेबसाइट के अंदर फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो एंट्री पॉइंट होता है, जो होम पेज, जो लैंडिंग पेज होता है, वो आपका index dot H T M L होना चाहिए। तो उसके लिए मैं आऊँगा यहाँ पर एक नया फोल्डर बना लूँगा, रेज्यूमे नाम से, और इसके अंदर इस resume dot H T M L को मैं यहाँ पर डाल दूंगा मूव, और इसके बाद इसका मैं नाम चेंज कर दूंगा, इसका नाम मैं कर दूंगा index dot H T M L, इस तरीके से, ठीक है। तो इसका नाम हो गया index dot H T M L. और अब हमें क्या करना है, ऐड फाइल करना है और उस फाइल को ढूंढना है, अपलोड फाइल्स, हमें अपनी फाइल ढूंढ के यहाँ पे अपलोड कर देनी है। तो मेरी जो index dot H T M L है वो है हमारे रेज्यूमे के अंदर, ये रही index dot H T M L, इसको लिया और यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया और उसके बाद यहाँ से कैंसिल कर सकते हैं इसे। तो हमारी ये index dot H T M L यहाँ पर अपलोड हो चुकी है। अब हमें यहाँ पर एक कमिट मैसेज डालना है कि एडेड index dot H T M L इस तरीके से, एंड then commit changes. इससे हमारा ये index dot H T M L यहाँ पर आ गया, देख रहे हो एक कमिट बन चुका है यहाँ पर। अब हमें क्या करना है, इसको हमें डिप्लॉय करना है, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं Github Pages का। उसके लिए हमें जाना है अपनी सेटिंग्स के अंदर एंड then यहाँ पर कोड एंड ऑटोमेशन के अंदर आपको दिखा है ये पेजेस वाला सेक्शन, इस पर क्लिक करना है और इसके अंदर हमें डिप्लॉय फ्रॉम अ ब्रांच, और उसके बाद हमें ब्रांच बताने कौन सी ब्रांच है। तो एक्चुअली हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस होती हैं Github के ऊपर, तो हमें मास्टर ब्रांच से करना है। तो मास्टर क्लिक किया एंड then save कर दिया। ये सेव करने के बाद आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, यहाँ पर बिल्ड स्टार्ट हो जाएगी हमारे उस पेज की, और बिल्ड स्टार्ट होने के बाद अपने आप आपको एक यूआरएल मिल जाएगा। वो यूआरएल आपको यहाँ दिखाई देगा। उसके लिए हमें एक दो मिनट का वेट करना पड़ सकता है। आप रिलोड करते रहिए, आपको अपने आप ही एक डिप्लॉयमेंट के बाद लिंक मिल जाएगा जहाँ पे आपका पेज लाइव हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर एक मिनट लगा मुझे और यहाँ पर हमारी साइट लाइव हो चुकी है। Your site is live at this link, ठीक है, Anuj Kumar Sharma dot github dot I O slash resume. इस पर अगर हम क्लिक करेंगे तो ये हमारी website है और यहाँ पर देख रहे हो यूआरएल क्या है अब, Github Anuj Kumar Sharma dot github dot I O slash resume. इस लिंक को आप किसी के साथ भी शेयर कर सकते हो और वो आपकी इस website को आराम से देख पाएगा उसके बाद, और इसके अंदर जितने भी लिंक्स वगैरह हैं उन सबको भी वो हैंडल कर पाएगा, ठीक है। तो उनको क्लिक करके वो वहाँ जा सकता है आराम से। इसमें अभी भी लेकिन एक इशू है, अगर हम अबाउट अस पर क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर एक दिक्कत आ रही है, ये कह रहा है फाइल नॉट फाउंड, और ये फाइल मिलेगी भी नहीं से। About us dot H T M L हमने डाली ही नहीं है इस Github रिपोजिटरी के अंदर, about us dot H T M L हमने डाला ही नहीं है, हमने तो सिर्फ index dot H T M L डाला है। लेकिन जब हम अबाउट अस पर क्लिक करते हैं तो हम बोलते हैं कि हमारा अबाउट अस वाला पेज खोल दो। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अपने अबाउट अस को भी यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं आऊँगा अपनी Github रिपोजिटरी के अंदर कोड में, और यहाँ पर मुझे अपनी about us dot H T M L file को भी अपलोड करना पड़ेगा। तो वो फाइल है हमारी ये रही about us dot H T M L, इसको भी मैं मूव कर देता हूँ resume dot H T M L के अंदर, एंड then इसको भी हम ऐड कर देंगे, create new file, upload files, and then choose your file. यहाँ पर है हमारी about us dot H T M L, ये भी हमारी अपलोड हो जाएगी, added about us dot H T M L. तो ये हमारी अपलोड हो चुकी है और कुछ देर में हमारी यहाँ पर एक नई डिप्लॉयमेंट स्टार्ट हो जाएगी, और जब वो नई डिप्लॉयमेंट स्टार्ट हो जाएगी तो उसके बाद अपने आप ही वो चेंजेस रिफ्लेक्ट हो जाएंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर देख रहे हो, ये लास्ट डिप्लॉयमेंट हमारी तीन मिनट पहले वाली थी जिस पर तो हम काम ऑलरेडी कर चुके हैं। अब एक और डिप्लॉयमेंट अपने आप ही इसमें स्टार्ट हो जाने वाली है, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। और वो डिप्लॉयमेंट जब फिनिश हो जाएगी तो आप आराम से about us dot H T M L पर भी जा पाओगे, ठीक है। तो अभी मैं फिलहाल about us dot H T M L पर नहीं जा पा रहा, लेकिन कुछ देर में वो भी आ जाएगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर कुछ और चीज़ों की बात कर लेते हैं। कई बार कोड के अंदर लोगों को एक दिक्कत होती है कि उन्होंने यहाँ पर जैसे index dot H T M L के अंदर हमने बता रखा है कि हमारा रिलेटिव लिंक क्या है, राइट। अबाउट अस के लिए मैंने बता रखा है कि index dot H T M L के relatively about us dot H T M L कहाँ प्रेजेंट है। जैसे मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर मैंने लिखा a href equals to about us dot H T M L. इसका मतलब जिस फोल्डर में index dot H T M L है उसके हिसाब से about us dot H T M L कहाँ है, तो उसी फोल्डर के अंदर है about us dot H T M L, इसलिए मेरा काम ऐसे चल गया यहाँ पर। कई बार लोगों ने क्या किया होता है, यहाँ पर कंप्लीट पाथ डाल रखा होता है, मतलब यूजर्स स्लैश डॉक्यूमेंट स्लैश अपने प्रोजेक्ट का नाम स्लैश करके about us dot H T M L. तो आपको क्या करना होगा उस केस में अपना एक्चुअल लिंक, अपना रिलेटिव लिंक यहाँ पर डालना पड़ेगा, ठीक है, कि मेरी index dot H T M L के रिलेटिवली ये फाइल कहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक है। तो जिस भी फाइल के अंदर आपको एक दूसरा पाथ डालते हो उस फाइल के अंदर दूसरी फाइल के पाथ को रिलेटिवली ही डालोगे। इवन अगर आप लोगों ने कोई इमेज यहाँ पर डाल रखी होती, जैसे मैंने जो इमेज डाल रखी है वो इमेज एक एच टी टी पी एस वाली इमेज है जो मैंने यहाँ से GitHub से उठाई थी, तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मैंने वो इमेज अपने फोल्डर में से डाली होती तो मेरे को वो इमेज भी अपलोड करनी होती एंड then उस इमेज का रिलेटिव पाथ ही मुझे यहाँ पर डालना होता। बात समझ में आ रही है? तो अपनी इमेज वाली फाइल को भी हम अपलोड करते हैं उस केस में और इमेज का रिलेटिव पाथ यहाँ पर डाल रहे होते, उसके बाद वो इमेज हमें यहाँ पर दिखने लगती। एक बार जरा देखते हैं कि हमारे पेजेस के अंदर डिप्लॉयमेंट स्टार्ट हुई कि नहीं हुई। तो मैं यहाँ पर रिलोड करता हूँ तो हमारी डिप्लॉयमेंट आई थिंक हो गई, टू मिनट्स हो गए यहाँ पर लिखा आ रहा है। और अगर मैं अब इसे रिलोड करूँगा तो हमारा रिज्यूमे रिलोड हो गया और अब मैं about us dot H T M L पर जा सकता हूँ। ये देख रहे हो अबाउट अस वाला सेक्शन हमारे यहाँ पर खुल रहा है। पहले यहाँ पर क्या था पेज नॉट फाउंड, लेकिन अब हमारा अबाउट अस भी खुल रहा है। तो इस तरीके से आप लोग बड़े ही ईजी स्टेप्स के अंदर अपनी डिप्लॉयमेंट कर सकते हो और साथ में इस लिंक को अपने Linkedin के ऊपर भी शेयर कर सकते हो सो that दूसरे लोगों को दिखे आपका रिज्यूमे कैसा दिख रहा है। इसको हम धीरे धीरे करके ब्यूटीफुल भी बना रहे होंगे, CSS लगा रहे होंगे। अभी हमने सिंपल HTML देख लिया अपने कोर्स के अंदर, अब नेक्स्ट वीडियो से हम बात करेंगे CSS की। तो जाओ इस चीज़ को अपने Linkedin पर शेयर करो, मुझे टैग कर देना और नेक्स्ट वीडियो से मूव करेंगे CSS पर।